अब भाषा से का आपका दूसरा प्रश्न है, बिंदु और चंद्र बिंदु वाले तीन तीन शब्द लिखो। बिंदु का साइन ये है, ठीक है, ऊपर डॉट, और चंद्र बिंदु का साइन ये है, ठीक है। तो आपको बिंदु और चंद्र बिंदु वाले तीन तीन शब्द लिखने हैं। तो पहला आपका है ये बिंदु, मतलब ऊपर जब डॉट आ रहा है, ठीक है, इसे हम अनुस्वार भी कहते हैं, ठीक है, मतलब अंग, जैसे आप अंग की मात्रा बोलते हो ना, ये मात्रा के रूप में इसका प्रयोग नहीं होता, ये विशेष ध्वनियों में आते हैं, ठीक है ना। तो ये अंग अंग है, इसको हम कहते हैं वैसे अनुस्वार कहते हैं, ठीक है। तो इससे हमने तीन शब्द बनाए, रंग, संग, ढंग, है ना। ऊपर क्या आ रहा है, ये डॉट, बिंदु आ रहा है, ठीक है। दूसरा आपका जो है ये है चंद्र बिंदु, ठीक है, इसे हम अनुनासिक भी कहते हैं, ठीक है। तो इसे हम शब्द बनाए अंगूर, लंगूर, आंधी, ठीक है, आया समझ में। तो ये आपका हो गए बिंदु वाले शब्द। इस बिंदु को हम अनुस्वार भी कहते हैं। और ये हो गए आपके चंद्र बिंदु वाले शब्द। चंद्र बिंदु को हम अनुनासिक भी कहते हैं, ठीक है।